नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ अंशिका। पैगंबर मामले में जिहादी गैंग को Supreme Court से बड़ा झटका लगा है, क्योंकि nupur Sharma को कोर्ट से अंतरिम राहत दे दी गई है और इस मामले में 10 अगस्त तक उनके खिलाफ किसी भी कार्रवाई पर रोक लगा दी गई है। अब अगली सुनवाई 10 अगस्त को ही होगी, जिसमें मामले में आगे का फैसला लिया जाएगा। दिलचस्प बात तो इसमें यह रही है कि इस बार भी nupur Sharma की याचिका पर सुनवाई करने वाले जज जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेबी पारदीवाला ही थे, जिन्होंने पिछली बार नुपुर को देश भर में बिगड़ते माहौल और कन्हैया लाल की हत्या के लिए जिम्मेदार बताया था और फिर जमकर उनकी आलोचना हुई थी। लेकिन अब जब Supreme Court से नुपुर को अंतरिम राहत दे दी गई है तो जिहादी गैंग का भी मुँह बंद हो गया है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिस तरह से पहले जजों की टिप्पणी के बाद जिहादियों को बढ़ावा मिला था, लेकिन अब जजों के फैसले के बाद क्या होगा? इसी विषय पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जजों की टिप्पणी जो nupur Sharma पर की गई थी उसके बाद देश भर में बहुत बवाल मचा था, जिहादी गैंग को बढ़ावा मिल गया था, लेकिन अब जजों ने यू टर्न ले लिया, nupur Sharma को अंतरिम राहत दे दी गई है।
देखिए, ये जो राहत मिली है ये nupur Sharma का अधिकार है।
जी।
जो पिछली बार Supreme Court में हुआ वो न्याय किसी भी एंगल से नहीं था।
जी।
आपने कुछ ऐसी टिप्पणियाँ कर दी जिसके लिए कोर्ट में कोई अर्जी ही नहीं थी। कोई ये पूछने नहीं गया था जज साहब से कि देश में जो कुछ हो रहा है उसके लिए जिम्मेदार कौन है।
जी।
आपने बिना इन्वेस्टिगेशन के ही nupur Sharma को दोषी करार दिया। तो ये लक्ष्मण रेखा जो क्रॉस उस वक्त हुआ, कल Supreme Court ने अपनी गलती को सुधार लिया।
जी।
अब इस फैसले का जो रेमिफिकेशन है वो क्या है? पिछली बार जज साहब ने कह दिया भाई तुम्हारी वजह से कन्हैया लाल की मौत हुई, देश में जो कुछ हो रहा है बस एक व्यक्ति जिम्मेदार है।
जी।
और उस फैसले के बाद से कल तक क्या-क्या चीजें हुई,
जी।
देश को मालूम चला कि पीएफआई किस तरीके से फौज तैयार कर रहा है, किस तरीके से बिहार में यह खुलासा हुआ कि 1500 लोगों की army, well trained army PFI ने खड़ी कर ली है।
जी।
अब कल ही खबर आई, पाकिस्तान से कोई व्यक्ति आ गया, कोई रिजवान करके। क्यों आया भाई? nupur Sharma के तन को सर से जुदा करने के लिए। कैसे कैसे लोग हैं ये,
जी।
क्या है इनकी मानसिकता?
लेकिन डॉक्टर साहब
एक व्यक्ति सीतामढ़ी में nupur Sharma के वीडियोस देख रहा था, बस
जी।
चाकू मार दिया गया। कोई Facebook पे लिख देता है कि nupur Sharma के हम समर्थन में है, उसको धमकियां मिलने लगती है, माफी मंगवाया जाता है, पिटाई होती है। देश भर से इस तरह की घटनाएं जो है, तो मुझे लगता है कि जज साहब को समझ में आया होगा कि नहीं नहीं नहीं, ये बीमारी कुछ और है, ये कोई nupur Sharma के बयान की वजह से नहीं है।
जी।
इनका एजेंडा तो 2047 का है, जब हिंदुस्तान को हिंदू मुक्त कर दिया जाएगा और यहां पे इस्लाम का परचम फहराया जाएगा। और इस संगठन के खिलाफ कोई सेकुलर जंतु
जी।
कुछ बोल ही नहीं रहा।
जी।
कहां है वो दलाल पत्रकारों का जत्था जो दिन रात मोदी को गाली देने का धंधा बनाकर रख के बैठे हुए हैं? उनको दिखाई नहीं दे रहा। कहां गया इनका सेकुलरिज्म? कहां गया इनका संविधान बचाने का पूरा बवंडर? क्योंकि जो दस्तावेज निकल रहे हैं उसमें साफ-साफ बता रहा है कि ये हमारी स्ट्रेटजी है कि शुरुआती दौर में हम मीम और भीम करेंगे और भारत का झंडा, भारत का संविधान और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की तस्वीर लेकर देश को मूर्ख बनाएंगे।
जी।
तो मूर्ख तो जो बनने वाले हैं ये सेकुलर ब्रिगेड के लोग, ये पत्रकार को ऑलरेडी इन लोगों ने मूर्ख बना दिया। मानसिक दासता इनकी ऐसी है कि ऐसी बुद्धि भ्रष्ट हुई है कि आंख के सामने देश गृह युद्ध की ओर बढ़ रहा है और इनको ये समझ में आ रहा है कि भाई हिंदू ही जो है वो सबसे बड़ा विलन है। ये बीमारी ऐसे खत्म नहीं होने वाली।
जी डॉक्टर साहब, एक बात ये भी है यहाँ कि nupur Sharma, अ, जिस तरह से उन, उनके ऊपर जजों ने टिप्पणी की थी पहले, तो उसके बाद जिहादी गैंग को बढ़ावा मिल गया था। एक तरह से नुपुर के खिलाफ लगातार धमकियां जारी की जा रही थी, नुपुर के समर्थन में जो बोल रहे थे उनके लिए धमकियां जारी की जा रही थी। तो अब जब Supreme Court ने यू टर्न ले लिया है तो जिहादी गैंग का किस तरह का रिएक्शन होगा?
देखिए, मैं तो साफ-साफ कह रहा हूं, ये जिहादी गैंग जो है हिंदुस्तान में, ये पीएफआई और इस्लामिक टेररिज्म फैलाने वाले लोग, ये कट्टरपंथी लोग, इनको ना हिंदुस्तान से प्रेम है, ना इन्हें हिंदुस्तान के संविधान से प्रेम है, ना इन्हें डेमोक्रेसी से प्रेम है, ना इन्हें Supreme Court का कोई खौफ या डर है।
जी।
बात सीधी सीधी करनी चाहिए।
इन लोगों के दिमाग में बस एक ही कीड़ा है कि हिंदुस्तान को इस्लामिक मुल्क बनाना है
जी।
और उसके रास्ते जो कोई आए वो इनके खिलाफ है। आप किस तरह से आप देखिए, nupur Sharma के समर्थन करने वालों को भी धमकियां।
जी।
भाई कन्हैयालाल की मौत क्यों हुई? उन्होंने तो कुछ नहीं कहा, वो तो सिर्फ nupur Sharma के समर्थन में उन्होंने कुछ पोस्ट डाले थे।
जी।
अमरावती में मौत क्यों हुई? उन्होंने कोई बेअदबी की?
जी।
उन्होंने कोई स्टेटमेंट दिया? नहीं। कहां कहां से, पाकिस्तान से लोग उठ के आ रहे हैं, भाई nupur Sharma को मारना है। तो ये जो ब्रेन वॉश करने की जो मशीन है, उस मशीन के ऊपर ताला कौन लगाएगा?
जी।
ये Supreme Court के बस की नहीं है, ये हिंदुस्तान के संविधान के बस की नहीं है। इसमें सरकार को जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उनको बहुत ही ज्यादा चौकन्ना और उनको बहुत ज्यादा पावर देने की आवश्यकता है कि ऐसे एलिमेंट्स को समाज से चुन चुन के बाहर निकालिए।
जी।
बहुत सारे आइलैंड्स पड़े हुए हैं अंडमान निकोबार में, भेजिए उनको उधर। ये सभ्य समाज में रहने लायक व्यक्ति नहीं है ये लोग जो इनका समर्थन करते हैं और जो इन सब चीज में शामिल होते हैं। ये देश को अंधकार की ओर लेकर के जाना चाहते हैं।
तो डॉक्टर साहब, जब nupur Sharma पर कार्रवाई की बात आई थी तब तो कोलकाता पुलिस ने भी नोटिस जारी कर दिया था और कई राज्यों की पुलिस उनको ढूंढने लग गई थी, लेकिन अब जब nupur Sharma का समर्थन करने वालों के साथ इस तरह की ज्यादती हो रही है तो इस जिहादी गैंग का क्या इलाज किया जाएगा? क्योंकि पंद्रह हजार लोगों को पीएफआई की ओर से ट्रेनिंग दी जा रही थी, अ, भारत को इस्लामिक राष्ट्र बनाने की तैयारी की जा रही थी, जिहाद।
ये तो, ये तो सिर्फ बिहार के अंदर का आंकड़ा है, बंगाल में हजारों में होगा संख्या।
जी। तो इनके खिलाफ कब एक्शन लिया जाएगा?
कोई एक्शन क्या भाई सरकार को तय करना होगा, एक्शन लेना भी है कि नहीं लेना है।
जी।
भाई बंगाल के अंदर nupur Sharma के नाम पे कितना ज्यादा हर जगह हिंसा हुई,
जी।
हिंदुओं को दौड़ा दौड़ा करके मारा गया, उनके वाहनों को, उनके घरों को, उनके दुकानों को जलाया गया, पथराव हुआ, सरकारी प्रॉपर्टीज, रेलवे स्टेशन तक को फूंक दिया गया।
जी।
कोई एक्शन, कोई गिरफ्तार, कोई एक्शन मुझे तो नजर नहीं आ रहा। कोई बयान ममता बनर्जी की तरफ से। आप बढ़ावा देते हैं वोट बैंक पॉलिटिक्स की वजह से।
जी।
और आपने सही कहा, पूछा कि ये अलग-अलग राज्य में, अलग-अलग राज्य कौन से राज्य हैं?
जी।
जहां जहां नॉन BJP गवर्नमेंट है वहां वहां एफआईआर कि बुलाओ उसे। ममता बनर्जी Nupur Sharma को गिरफ्तार करके वो तगमा पहनना चाहती थी कि मुसलमानों की सबसे बड़ी लीडर वो खुद है, ये नहीं जानते हुए कि जो लोग Nupur Sharma के खिलाफ खड़े हैं वो देश के सबसे बड़े दुश्मन आज की तारीख में हैं।
जी।
वो प्लान कर रहे हैं टर्की, पाकिस्तान, चीन से आर्म्स मंगवा करके हिंदुस्तान की आर्मी से लड़ने की तैयारी है।
जी।
इन लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है समझ में नहीं आ रहा।
लेकिन पीएफआई तो इन सब चीजों से नकार रही है, वो तो इसको पॉलिटिकल स्टंट बता रही है।
भाई वो तो कौन, कौन चोर, कौन चोर कहता है कि भाई मैं चोर हूं?
जी।
कौन सा चोर कहता है कि मैं चोर हूं? ये पीएफआई के बड़े-बड़े जो अधिकारी हैं, क्या ये गलत है कि वो सिमी के लोग थे?
जी।
भाई सिमी को बैन क्यों किया गया? क्योंकि वो बम धमाके कर रहा था।
जी।
आप पहले भी वही काम कर रहे थे, अब नाम बदल के पीएफआई के बन करके आप भी वही काम कर रहे हैं।
तो सिमी को बैन करने का फायदा क्या हुआ?
कोई फायदा नहीं हुआ, कोई फायदा नहीं हुआ। आपने उस संगठन को बैन कर दिया, आदमी को छोड़ दिया,
जी।
उन्होंने दूसरा संगठन खोल लिया। भाई इंडियन मुजाहिदीन कौन था? ये तो सिमी का ही पार्ट था जो देश भर के अलग-अलग शहरों में जिसने बम धमाके किए। तो बम धमाके टेररिज्म के हिस्से में आ गया। इस बार तो और उससे ज्यादा खतरनाक मंशा और प्लानिंग के साथ पीएफआई एक्ट कर रही है। एक सब्जी वाले के पास झगड़ा होता है, 2000 मुसलमान खड़े हो जाते हैं।
जी।
कौन मोबिलाइज कर रहा है? ये जहांगीरपुरी के जो घटना घटी है उसमें जो लेटेस्ट जो जानकारी पुलिस की तरफ से जो कोर्ट में जमा किया गया है, क्या कह रहा है वो? वो कह रहा है कि पूरा नेटवर्क प्री प्लान्ड सब कुछ। क्या हुआ राजस्थान में कन्हैयालाल की मौत के पीछे कितने लोग थे?
जी।
40 लोगों की प्लानिंग थी। अमरावती में 26 लोग इन्वॉल्व थे। बिहार में गजवा हिंद व्हाट्सएप ग्रुप का नाम है, पाकिस्तान के लोग उसमें हैं, बांग्लादेश के लोग हैं। भाई कहां से क्यों? पीएफआई कह रही सरकारी प्रोपेगेंडा है, तो तुम्हारे यहां से वो क्यों निकल रहा है झंडा? भाई क्यों?
क्या, क्या जो केरल के जो हाई कोर्ट है उसके जजेस, उन्होंने क्यों ऐसा कहा कि भाई it has become internal security threat? क्यों केरल की सरकार ने कहा कि भाई ये जो है पॉलिटिकल किलिंग्स करवाता है? क्या ये हकीकत नहीं है कि कुछ लोग जो केरल से गए S I, I S I S के साथ लड़ने के लिए इराक में, सीरिया में, वो सब पीएफआई के लोग थे?
जी।
तो ये सारी बातें बेकार की है। सौ बात की एक बात यही है कि हिंदुस्तान में मुस्लिम समाज के अंदर ये वहाबिज्म, ये कट्टरता फैलाने का धंधा कुछ संगठन कर रहे हैं। उनका टारगेट बस इतना ही है कि दस फीसदी मुसलमान हमें समर्थन दे दे।
जी।
पच्चीस करोड़ के आसपास आबादी है मुसलमानों की, ढाई करोड़ की आर्मी वो खड़ा करना चाहता है ताकि वो इंडियन आर्मी उस बाकी सुरक्षा एजेंसियों से लड़ सके। ये तो सीधा सीधा कैलकुलेटेड मूव है।
जी।
लेकिन बिहार की सरकार है, वहां BJP और नीतीश कुमार की गठबंधन सरकार है, वहां पंद्रह सौ लोग ट्रेंड हो जाते हैं, किसी को पता नहीं चलता। तस्वीरें आ रही हैं किस तरह से ट्रेनिंग दी जा रही है। मार्शल आर्ट के नाम पे दो सौ लोगों के ट्रेनिंग सिर्फ निजामाबाद में,
जी।
वहां तो BJP की सरकार नहीं है। वहां पकड़ धकड़ हुई, वहां मालूम चला कि भाई दो आदमी इसी तरीके से ट्रेनिंग दे रहा था। पूरा मॉड्यूल हर जगह नजर आ रहा है। तो ये सारी चीजें Supreme Court के सामने, इन दोनों जजेस के सामने पिछली सुनवाई और कल जो सुनवाई हुई इस दौरान की खबरें हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि जज साहब को भी समझ में आया होगा कि इसके लिए जिम्मेदार nupur Sharma नहीं, nupur Sharma सिर्फ बहाना है। nupur Sharma सिर्फ बहाना है, ये हिजाब बहाना है, सीएए बहाना है, ट्रिपल तलाक के खिलाफ आंदोलन बहाना है। आप कुछ भी करोगे वो बहाना बना करके मुसलमानों को मोबिलाइज करेंगे, कट्टरता का जहर बोएंगे और रिक्रूटमेंट होगा।
जी।
टारगेट दो हज़ार चौबीस नहीं है। ये जो पॉलिटिकल पार्टीज, ये जो बौने लीडर्स हैं देश के अंदर, सेकुलरिज्म की अफीम चाट के बैठे हुए हैं, जो उनके सामने दो हज़ार चौबीस का चुनाव होता है, लेकिन ये जो जिहादी हैं इनका टारगेट दो हज़ार सैंतालीस है।
ये इन बौने लीडर से ज्यादा अकलमंद हैं, इसलिए इनको टैकल करने के लिए इमीडिएटली केंद्र सरकार को और राज्य सरकारों को मिल बैठ करके कोई स्ट्रेटजी बनानी होगी। अदरवाइज देश में फिर से बंटवारा होगा, देश में फिर हिंसा होगी, देश में गृह युद्ध जैसी स्थिति बनेगी, इसको कोई टाल नहीं सकता।
जी बिल्कुल। तो जिस वक्त Supreme Court के जजों ने फैसला नहीं लिया था, तब जिहादियों ने खुलेआम नुपुर को मारने की धमकी देनी शुरू कर दी थी। पीएफआई जैसे जिहादी संगठन ने देश में दंगे भड़काने और उसे इस्लामिक राष्ट्र घोषित किए जाने की प्लानिंग कर ली थी। लेकिन इतना सब होने के बाद जब Supreme Court के जजों की आलोचना हर तरफ हुई और उन पर महाअभियोग चलाए जाने की मांग उठने लगी, तो अब पब्लिक प्रेशर में आके Supreme Court के जजों को अपने फैसले में बदलाव करना पड़ा, जिससे वो जिहादी गैंग जो अब तक Supreme Court का हवाला देकर अपनी नापाक साजिशों को अंजाम दे रहा था, उसके मुंह पर ताला लग गया। इस विषय पर चर्चा का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
सबसे बड़ा सवाल में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।